नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel awesome collectives में। दोस्तों, आज हम फिर उपस्थित हैं एक नई रोचक जानकारी के साथ। आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो आइए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, अक्सर ही हमें सपने में अमरूद या आम या फिर केले के सपने आते ही रहते हैं, लेकिन अगर यही सपना, अमरूद का सपना अगर किसी गर्भवती महिला को आता है तो इसका उसके जीवन पे क्या प्रभाव पड़ता है, आइए जानते हैं। स्वप्न शास्त्र के अनुसार अगर व्यक्ति को सोते समय जो सपने आते हैं वो सपने मनुष्य के लिए घटने वाली घटनाओं का संकेत लेकर आते हैं। वो सपने कभी शुभ होते हैं तो कभी अशुभ भी होते हैं। तो आइए दोस्तों, जानते हैं कि सपने में अमरूद देखना कैसा फल देता है, शुभ फल देता है या फिर अशुभ फल देता है। दोस्तों, सपने में यदि कोई व्यक्ति अमरूद को देखता है तो स्वप्न शास्त्र के अनुसार यह बेहद ही शुभ स्वप्न माना गया है। इसका यह मतलब होता है कि आपको अपनी मेहनत के अनुसार उसका अच्छा फल प्राप्त होने वाला है। दोस्तों, स्वप्न शास्त्र के अनुसार अगर कोई व्यक्ति सपने में अमरूद को खाते हुए दिखता है तो इसका यह मतलब होता है कि आने वाले समय में उस व्यक्ति को अपार संपत्ति मिलने वाली है, कहीं से अचानक से उसे धन प्राप्त होने वाला है। यह इस ओर इशारा भी करता है कि आने वाले भविष्य में आपको धन संबंधी परेशानी कभी भी नहीं होगी। वहीं अगर यह सपना किसी गर्भवती महिला को आता है तो इस सपने के अनुसार उसका बच्चा तंदुरुस्त और स्वस्थ होगा। जी हाँ दोस्तों, अगर कोई गर्भवती महिला अमरूद का सपना देखती है तो वह यह तय कर लेना चाहिए उसे कि उसके गर्भ में पल रहा बच्चा पुत्र ही होगा और यह बच्चा उस महिला के लिए धन वैभव भी उसके घर में बढ़ाएगा, घर में धन की बढ़ोतरी करेगा या फिर कह लें कि घर में सुख समृद्धि को लेकर आएगा। तो दोस्तों, अगर कोई गर्भवती महिला अगर सपने में अमरूद को देखती है तो वह यह तय कर ले कि उसके गर्भ में पल रहा बच्चा पुत्र ही होगा। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी जानकारी, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।